Hello everyone, welcome back to my channel XriGyan। और आज हम कवर करने वाले हैं class 9th की Geography का चैप्टर 4, जिसका नाम है climate. तो climate से रिलेटेड सारी चीज़ें हम इस चैप्टर में देखने वाले हैं, तो बने रहिए, वीडियो को अंत तक देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी इस चैनल को फ्री में देख पाएँ। तो अब चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले हम India के जियोग्राफिकल फीचर्स के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, जिसे फिजिकल फीचर्स भी आप कह सकते हो। मतलब कहीं डिजर्ट है, ठीक है, कहीं पे आपके रिवर्स हैं, कहीं पे आइलैंड्स है, कहीं पे प्लेट्यूज, कहीं पे माउंटेन्स, राइट। तो इन सब की वजह से climate पे काफ़ी असर पड़ता है। तो हम ये सारी चीज़ें देखने वाले हैं, इसीलिए इससे पहले ही हम वो सारे चैप्टर्स पढ़ चुके हैं। सबसे पहले हमें दो शब्दों के बीच का डिफरेंस पता करना पड़ेगा, एक तो climate और दूसरा वेदर। हमेशा याद रखिएगा कि climate एक लॉन्ग पीरियड बेसिस पे काउंट किया जाता है, ठीक है। मीन्स थर्टी इयर्स के में जो चेंजेस होते हैं वेदर में, उसको हम climate कहते हैं। लेकिन वेदर का मतलब है कि सुबह आप जब कभी भी मतलब वेदर का टाइम देखोगे तो एक लिमिटेड टाइम के लिए, मतलब अभी आप कह सकते हो कि अभी मौसम अच्छा है, या फिर ये कह सकते हो कि अभी रेनी वेदर है, या फिर हॉट है, ह्यूमिड है, एरिड है, जो भी है, तो वो एक लिमिटेड टाइम के लिए, वो बहुत ही छोटा टाइम होता है, टू शॉर्ट, ठीक है। बट हम आज का वेदर कह सकते हैं, कल का वेदर कह सकते हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि आज का climate कल का climate. हम ये कहते हैं India का climate. India का climate क्यों कहते हैं? क्योंकि हम India के पूरे साल का climate मेजर करते हैं और हमें पता होता है कि किस सीज़न में क्या होने वाला है। इसीलिए जब हम पूरे साल का या पूरे दस बीस साल का बात करते हैं तब हम climate की बात करते हैं। और जब हम कहते हैं कि वेदर, तो हम कहते हैं आज का वेदर, कल का वेदर, राइट। तो वेदर जो है वो सिर्फ एक दो दिनों का भी हो सकता है, बट climate क्या होता है, बहुत बड़ा होता है। देखो यहाँ पे डेफिनेशन लिखा हुआ है, climate refers to the sum total of weather conditions and variation over a large area of a long period of time. लगभग तीस सालों से ज़्यादा सालों में जो बदलाव होता है कहीं वेदर में, ठीक है, उसे हम climate कहते हैं। जबकि वेदर क्या कहलाता है? Weather refers to the state of atmosphere over an area at any point of time. आप जब बात कर रहे हो उसी समय की भी बात हो सकती है। The element of weather and climate are same. देखो एलिमेंट्स दोनों के सेम हैं। एलिमेंट्स क्या होंगे? जैसे कि रेनी, हॉट, ह्यूमिड, राइट, या फिर एरिड। तो ये उसके एलिमेंट्स हैं और ये तो सेम ही रहेंगे। बट देखो और भी कुछ चीज़ें हैं एलिमेंट्स के नाम पर, temperature, atmospheric pressure, wind humidity and precipitation. ठीक है। You may have observed that the weather condition fluctuate very often even within a day. मतलब हम हमने ये देखा है कि सुबह सुबह खूब सुंदर सी धूप निकली हुई होती है और दोपहर होते होते बारिश हो जाती है, राइट। तो ऐसा भी हो सकता है और इसके रीजंस क्या हैं वो हम देखेंगे। But there is some common pattern over a few week और मंथ। लेकिन हम सबको पता है कि जो मतलब जून जुलाई का मौसम होता है वो हमें किस चीज़ के लिए मिलता है? समर वेकेशन के लिए, राइट। और जो जनवरी का या दिसंबर का महीना होता है वो किस चीज़ के लिए मिलता है हमें? छुट्टी अगर मिलती है, राजस्थान में विंटर की वेकेशंस भी मिलती हैं पंद्रह दिनों की, ठीक है, आसाम में नहीं मिलती। राजस्थान में विंटर की वेकेशंस भी पंद्रह दिनों की मिलती है और समर की वेकेशन मिनिमम वहाँ बीस से पच्चीस दिन मिलता है। तो वेदर जो है वो वैसे तो नॉर्मली कुछ महीनों के बाद चेंज होता ही है, बट कभी-कभी एक दिन के भीतर भी हम ये देख पाते हैं कि अचानक से तो काफ़ी गर्मी हो रही थी और अचानक से कहीं से बादल आए और बरसात हो गई, ठीक है। तो on the basis of the generalised monthly atmospheric conditions the year is divided into season. तो जो नॉर्मल कंडीशंस होती हैं, मान लो कि इतने से इतने समय तक हम गर्मी रहती है किसी जगह पे, ठीक है, उसके बाद इतने से इतने समय तक बारिश होती है, इतने से इतने समय तक ठंड पड़ती है, ठीक है। तो इस हिसाब से और इतने से इतने समय तक फिर गर्मी रहती है, तो इस हिसाब से हम ईयर को डिवाइड कर लेते हैं कि कितना ज़्यादा चेंज हो रहा है, और इसे हम क्या कहते हैं? सीज़न, ठीक है।
देखो, the world is divided into a number of climatic regions. पूरे विश्व को अलग-अलग क्लाइमेटिक रीजन्स में बांटा गया है। Do you know what type of climate India has? India का climate कैसा है क्या आपको पता है, और ऐसा क्यों है, यह भी हम पढ़ेंगे। देखो, the word monsoon is derived from Arabic word मौसिम। अरेबिक वर्ड मौसिम से Monsoon शब्द बना है, विच मी लिटरली मीन्स सीजन। और इस मौसम का मतलब भी क्या है? सीजन। तो हिंदी में तो हम इसे कहते ही हैं, क्या कहते हैं हिंदी में? मौसम, राइट। तो अब बढ़ते हैं आगे। Monsoon refers to the seasonal reversal in the wind direction during a year. अब आगे देखो, ये देखो, the climate of India is described as the monsoon type. India का climate कैसा है? Monsoon type. In Asia this type of climate is found mainly in the south and the south east. अगर एशिया की हम बात करें तो साउथ और साउथ ईस्ट में पाया जाता है। याद रखिएगा, साउथ का मतलब होता है मैप में नीचे, ठीक है, और India एशिया के सबसे नीचे है, ठीक है। Despite an overall unity in the general pattern, there are perceptible regional variation in climatic condition with the country. अलग-अलग कंट्रीज में फिर भी कुछ ना कुछ डिफरेंसेस होते हैं। Let us take two important elements. दो इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स क्या होंगे? एक टेम्परेचर और एक precipitation. And examine how they vary from place to place. यानी कि अलग-अलग जगह पर परसिपेस-, परसिपिटेशन अलग-अलग होता है। ओके, ये देखो, in summer the mercury occasionally touches 50 degree Celsius in some parts of the Rajasthan. मतलब मरकरी मतलब प्लेनेट मरकरी नहीं, बल्कि जो टेम्परेचर मापने वाला हमारे पास थर्मामीटर होता है उसमें जो मरकरी होती है वो 50 के पार हो जाती है या फिर 50 को छू देती है। तो राजस्थान में तो बात सही है, मैंने खुद फेस किया है राजस्थान में कि 50 तक गर्मी पहुंच जाती है। Where is it may be round 20 degree Celsius in, और उसी समय 20 डिग्री सेल्सियस होता है पहलगाम इन जम्मू एंड कश्मीर। तो सोचो कितने डिग्री का डिफरेंस आ गया, 30 डिग्री का।
On a winter night temperature at Dras, Dras कहाँ है? जम्मू एंड कश्मीर में, may be as low as 45 degree. याद रखिएगा माइनस फोर्टी फाइव डिग्री तक चला जाता है जम्मू एंड कश्मीर, जबकि तिरुवनंतपुरम में उस समय 22 डिग्री का टेम्परेचर होता है। तो मतलब कि लगभग 65 डिग्री का चेंज देखने को आपको मिल रहा है। ठीक है, in certain place there is wide difference between day and night temperature. देखो थार के जो राजस्थान है वहाँ दिन का टेम्परेचर 50 डिग्री तक होता है, लेकिन रात होते होते वो 15 डिग्री पे आ जाता है। On the other hand there is hardly any difference in the day and night temperatures in the Andaman and Nicobar islands in Kerala. तो केरला के जो अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह है वहाँ पर कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिलता है। अगर सुबह 30 डिग्री है तो शाम तक 28 29 यही रहेगा, खूब होगा तो 25 हो जाएगा। ठीक है, let us now look at precipitation. Precipitation क्या है ये भी देखना जरूरी है। There are various variation not only in the form and type of precipitation but also in amounts and the seasonal distribution. देखो प्रसिपिटेशन होता है, कहीं कम होता है कहीं ज़्यादा होता है, पहली बात। दूसरी बात कि किस कहीं किसी सीजन में ज़्यादा होता है, किसी सीजन में कम होता है। While precipitation is mostly in the form of snowfall in the upper parts of Himalaya. तो प्रसिपिटेशन का मतलब होता है पानी की बूंदों का बर्फ में बनना और फिर बर्फ का बनकर पिघल जाना, राइट। तो ऐसा ज़्यादातर कहाँ होता है? स्नोफॉल के रूप में होता है हिमालयन माउंटेन्स पे। It rains over the rest of the country. The annual precipitation varies from 400 centimeter in Meghalaya to less than 10 centimeter in Ladakh and western Rajasthan. मतलब मेघालय की एक जगह है चेरापूंजी, ठीक है, मौसिनराम बोलकर एक जगह है, वहाँ एक बहुत ही फेमस जगह है चेरापूंजी, वहाँ पर 400 डिग्री सेंटीमीटर तक बारिश होती है। भारत में सबसे ज़्यादा बारिश वहीं होती है, ठीक है। और वहीं राजस्थान में सबसे कम होती है, लेस देन 10 सेंटीमीटर। तो लद्दाख और वेस्टर्न राजस्थान में बारिश बहुत कम होती है, जबकि मेघालय के मौसिनराम में बहुत ज़्यादा। Most part of the country receive rainfall from June to September. तो भारत में बरसात के मौसम जून से सितंबर, इतना तो याद रहेगा ही, लेकिन हर जगह नहीं होता है।
तमिलनाडु और केरला के जो समुद्री इलाकों के किनारे का भाग है वो ऐसा नहीं होता है, ठीक है। जो मतलब ये India के मैप के जो तमिलनाडु और केरला के हिस्सा कोस्टल इलाके हैं, यहाँ पर बारिश अक्टूबर और नवंबर के महीने में होती है, ठीक है। In general coastal areas experience less contrast in temperature conditions, मतलब टेम्परेचर कंडीशंस में ज़्यादा चेंज नहीं देखने को मिलता है फट से कोस्टल एरियाज में। Seasonal contrast are more in the interior of the country. जैसे जैसे आप किसी भी कंट्री के भीतर घुसेंगे वैसे वैसे आपको सीजनल वेरिएशंस ज़्यादा देखने को मिलेगा, सीजनल कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। There is decrease in rainfall generally from east to west, मतलब इधर ज़्यादा बारिश होगी और जैसे जैसे आप इस तरफ आते जाओगे मैप में तो आपको कम बारिश देखने को मिलेगी, ठीक है। अगर हम India के इस India का मैप हम कुछ इस तरह ड्रॉ करें तो आप यहाँ ये आसाम मान लो तो और यहाँ ये पंजाब मान लो, ठीक है। तो अब आप देखो कि ईस्ट में, ईस्ट किधर है, ये वाला पोर्शन, राइट, हाँ ये पूरा पकड़ लो, तो यहाँ ज़्यादा बारिश होगी और ये वाला एरिया वेस्ट है तो यहाँ बहुत कम बारिश होगी। मेघालय यही है, राइट, तो मेघालय में चेरापूंजी में बहुत ज़्यादा बारिश होती है, जबकि राजस्थान यहाँ है, गुजरात यहाँ है, यहाँ बारिश बहुत कम होती है। ओके, जैसे जैसे आप ईस्ट से वेस्ट की ओर जाते हो तो आपको डिक्रीज इन रेनफॉल देखने को मिलता है, यानी कि बारिश कम होती हुई नज़र आती है। These variations have given rise to variety in lives of people. तो देखो जो जहाँ रहता है उसकी लाइफ अलग-अलग होती है, ठीक है। In terms of the food they eat, मतलब वो अलग तरह का खाना खाते हैं, the clothes they wear and also some kind of houses they live. अब देखो क्या होता है कि जहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है वहाँ के घरों की छत कुछ इस तरह की होती है, ठीक है, कुछ इस तरह का घर देखने को मिलता है। जबकि जहाँ बहुत ज़्यादा धूप उगती है वहाँ के घर इस तरह से होते हैं, ठीक है, इस तरह से।
मतलब ऊपर एक ऐसा छत बना होता है, आराम से उस पर कपड़े सुखाए जाते हैं, अचार पापड़, बस मज़े से बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं। जबकि ऐसा घर आपको ज़्यादातर देखने को मिलता है, क्योंकि यहाँ बारिश ज़्यादा होती है, तो अगर बारिश ज़्यादा होगी तो बारिश यहाँ रुकेगी, यहाँ फिसलन बढ़ेगी, ज़्यादा तकलीफ़ होगी लोगों को, बिल्डिंग पे भी प्रेशर पड़ेगा। जबकि यहाँ अगर बारिश होगी तो बारिश क्या होगा, बारिश गिरेगी और नीचे चली जाएगी, ठीक है। तो इसी वजह से अलग-अलग इलाकों में, अब आप खुद एक बात बताओ कि आप पकौड़े कब खाना पसंद करते हो, सर्दियों के मौसम में या गर्मियों के मौसम में? ऑब्वियसली ज़्यादातर लोग पकौड़े सर्दियों में खाना पसंद करते हैं। चाय, कॉफ़ी, ये सारी चीज़ें ज़्यादा कहाँ यूज होती हैं, सर्दियों में यूज होती हैं, ठीक है। और वहीं गर्मियों में हम क्या पीना पसंद करते हैं, कोल्ड ड्रिंक, कोल्ड कॉफ़ी, ठीक है, ऐसी चीज़ें, जूस, ये हम गर्मियों में पीते हैं। हम गर्मियों में सैलेड खाना पसंद करते हैं, जबकि ठंड सर्दियों में हमें कुछ हैवी खाने का इच्छा होता है। तो इसीलिए जो जैसे इलाके में रहेगा उसके खान पान से लेकर उसके रहन सहन कपड़ों में बदलाव आता जाएगा। Okay, why the houses in Rajasthan have thick walls and flat roofs. मतलब राजस्थान में जो घर होते हैं उनके वॉल काफ़ी मोटे होते हैं। ओके, यहाँ देखो उनका वॉल काफ़ी मोटा होता है, जबकि एक आसाम के घर की वॉल पतली होती है। क्यों? क्योंकि राजस्थान में धूप ज़्यादा है, और अगर धूप यहाँ ज़्यादा है, सनलाइट अगर यहाँ ज़्यादा है तो ये वॉल गर्म हो जाएगा जल्दी। तो अगर वॉल आपकी मोटी होगी तो जो हीट है वो आपको कम मिलेगी, आपका घर जल्दी गर्म नहीं होगा अगर आपकी दीवार मोटी होगी। जबकि आसाम के लोग या फिर नॉर्थ ईस्ट के लोग जब घर बनाते हैं तो उनकी वॉल पतली होती है, क्योंकि यहाँ धूप बहुत ज़्यादा नहीं होती है, ये तो बरसी बरसात ज़्यादा होती है यहाँ पर, तो बरसात ज़्यादा होने की वजह से घर के भीतर तक कभी-कभी मॉइस्चर आ जाता है, नमी आ जाता है। तो इस नमी को कम करने के लिए अगर आप मोटी दीवार बना दोगे तो क्या होगा कि सन की लाइट हीट जो है वो भीतर आएगी नहीं और मॉइस्चर ख़त्म नहीं होगा। तो ऐसे में घर के भीतर के मॉइस्चर को कम करने के लिए दीवार को पतला रखा जाता है। समझ में आया? कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जो काफ़ी हद तक climate को कंट्रोल करती हैं, ठीक है।
तो वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं वो देख लीजिए। सबसे पहले तो लैटिट्यूड एंड एल्टीट्यूड। अच्छा, लैटिट्यूड क्या होता है? लैटिट्यूड होता है किसी भी कंट्री की लोकेशन, ठीक है, किसी कंट्री की लोकेशन। बट एल्टीट्यूड का मतलब होता है किसी भी जगह की हाइट। पहाड़ों पर एल्टीट्यूड क्या होता है? लो एल्टीट्यूड हाई एल्टीट्यूड बात होती है ना, ठीक है। अब देखो, जहाँ पर हाइट ज़्यादा होगी वहाँ प्रेशर कितना होगा? कम होगा, राइट। वहाँ ऑक्सीजन कम होगी, ज़्यादा नहीं होगी, ठीक है। And wind system, wind system का मतलब है जिस तरफ से ब-, हवा बहेगी उधर क्या होगा, ज़्यादा ठंडी होगी, राइट। और धीरे धीरे वो क्या होती जाएगी, गर्मी होती जाएगी। और उसके साथ ही एक और चीज़ बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करता है वेदर पे, climate पे, वो है डिस्टेंस ऑफ the सी। समुद्र के आसपास के इलाकों पे समुद्री हवाएं बड़ा असर डालती हैं, तो इनके मौसम पे प्रभाव पड़ता है समुद्र की वजह से, ठीक है, याद रखिएगा। ओशियन करंट यानी कि समुद्री लहरों का भी होता है और रिलीफ फीचर्स का भी होता है, मतलब नदियों का, लेक्स का, इसका भी असर होता है climate पर। Due to the curvature of the earth the amount of solar energy received varies according to latitude. Curvature का मतलब क्या है कि पृथ्वी तो हमारी गोल है, राइट, तो पृथ्वी गोल है तो ये कर्व दिखाई दे रहा है आपको, ये वाला। इसकी वजह से क्या होता है कि मान लो यहाँ पे सन है, ठीक है, क्या है यहाँ पे सन, तो ये जब सनलाइट अपनी छोड़ता है तो सनलाइट कहीं तो डायरेक्ट पड़ रही है और कहीं पे इसको ज़्यादा दूर जाकर पड़ना पड़ता है। तो जो जगह ज़्यादा दूर होती है वहाँ पे कम हीट होता है और जहाँ पर जल्दी पहुँच जाती है वो जगह ज़्यादा गर्म होता है। इसीलिए देखा होगा आपने कि जम्मू कश्मीर के लोग बिना फेयर एंड लवली के भी बहुत गोरे होते हैं, जबकि तमिलनाडु और कर्नाटक केरल के लोग बिना किसी मेकअप के भी बहुत ज़्यादा काले होते हैं, ठीक है। इसका रीज़न है कि वहाँ का वेदर बहुत ज़्यादा हॉट होता है, ठीक है।
As a result, air temperature generally decreases from the equator towards the poles. अब देखो, air temperature generally decreases from the equator. Equator कौन सा होता है आप बताओ? एक सेकेंड में इसको पूरा क्लियर कर लूँ एक बार, ये सारे लाइन्स एक बार क्लियर कर लेते हैं। हाँ, इक्वेटर कौन सा होता है? इक्वेटर होता है अर्थ के बीच से डिवाइड करने वाला, राइट। तो अर्थ को जब बीच से डिवाइड किया जाता है तो हवा किधर घटती है? Generally decreases from the equator towards the pole. मतलब अगर आप ऊपर की ओर जाओगे तो ये नॉर्थ पोल और नीचे की ओर जाओगे तो साउथ पोल। अगर आप नॉर्थ पोल जाओ चाहे साउथ पोल जाओ, आपको क्या देखने पड़े, क्या मिलेगा कि एयर का जो टेम्परेचर है वो कम होता जाता है। क्यों? क्योंकि जो सनलाइट है उसने तो इक्वेटर को पूरा अच्छे से गर्म किया, जबकि वो अर्थ के दोनों पोल्स तक पहुंच ही नहीं पाता है। ठीक है, इस वजह से As a result, air temperature generally decreases from the equator to. As one goes from the surface of the earth to higher altitude, the atmosphere become less dense. मतलब हवा वहाँ बहुत पतली होती है, बहुत कम प्रेशर होता है अगर आप किसी माउंटेन पे जाते हो। ओके, टेम्परेचर भी घटता है, ठंड बढ़ती है। The hills are therefore cooler during summer, यानी कि जितने भी पर्वत होते हैं, जितने भी पहाड़ होते हैं, वो गर्मियों के दिन में भी ठंडे होते हैं। इसीलिए लोग गर्मियों की छुट्टियों में, आपने सुना होगा ना, हिल स्टेशन जाते हैं। कहाँ जाते हैं? Hill station. तो हिल स्टेशन क्यों जाते हैं? क्योंकि हिल्स पे सर्दी होती है, राइट। तो हिल्स पे सर्दी होने की वजह से हम सब हि-, हिल स्टेशन जाते हैं। Thus it influence the temperature and rainfall pattern. इसकी वजह से प्रभाव पड़ता है किस पे? टेम्परेचर और रेनफॉल पे। The sea exert a moderating influence on climate. As the distance from the sea increase, जितना आप समुद्र से दूर जाते हो, इट्स मॉडरेटिंग इन्फ्लुएंस डिक्रीजेज। तो समुद्र की ओर से बहने वाली हवाओं का असर कम होता जाता है।
And the people experience extreme weather conditions. This conditions is known as continentally, continentality. Very hot during summers and very cold during winter. अच्छा, बहुत ज़्यादा सर्दी होती है सर, मतलब सर्दियों के दिनों में, और बहुत ज़्यादा गर्मी होती है गर्मियों के दिनों में। अच्छा, ऐसा कहाँ होता है? अभी अभी आपने पढ़ा कि सी, समुद्र से दूर जाने पर, जहाँ समुद्र की हवाओं का असर कम हो जाता है वहाँ पर ऐसा होता है। तो आपके पास ये पूरा का पूरा पोर्शन जो है भारत का, ये तो समुद्र से कवर अवेलेबल है, आधी हवाएँ इधर से घुस जाती हैं, आधी इधर से चली आती हैं। लेकिन ऊपर जो गुजरात है, राजस्थान है, राजस्थान का ऊपरी हिस्सा जो है वो इस मामले में अछूता रह जाता है। और इसीलिए राजस्थान, गुजरात में देखा होगा जब बरसात होती है तो बाढ़ आ जाती है, सर्दियों के दिनों में निकलना मुश्किल हो जाता है, और गर्मियों के दिनों में राजस्थान में 50 डिग्री तक टेम्परेचर पहुंच जाता है। देखो, एक सिंपल सी बात समझो कि मान लो कि आप कोस्टल इलाके में रहते हो, मतलब समुद्र के आसपास रहते हो, तो क्या होगा कि अगर लहरें इस तरफ, मान लो लहरों के आसपास का इलाका बहुत गर्म है, ठीक है, तो अगर हवाएं इस तरफ से चलेंगी तो आपको बहुत ज़्यादा गर्मी लगेगी, राइट, क्योंकि उस समय गर्म वेदर गर्म है। और जैसे ही अगर मान लो ये ठंडी शोर चलने लगे तो हवाएं जब इधर से गुजरेंगी तो ठंडी होकर जाएंगी आपके पास, तो आपको सर्दी लगेगी। तो हवाओं का जो कोल्ड करेंट्स होता है ना, करेंट्स, लहरें जब वो बहती हैं तो आपको क्या लगता है? सर्दी। और जब जब गर्म हवा लहरें बहती हैं तो आपको गर्मी लगती है, ठीक है। देखो लिखा है कि why most of the world's deserts are located in the western margin of continents in the subtropics. आप इसका क्वेश्चन करने की कोशिश करिएगा, मैं आंसर आपको दे दूंगा। Final relief to play a major role. Relief भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। रिलीफ के बारे में देखते हैं। Plays a major role in the determining the climate of a place. किसी जगह का climate पता करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। रिलीफ का मतलब होता है कि नदी है कि नहीं, लेक्स हैं कि नहीं, माउंटेन्स है कि नहीं, ठीक है। High mountains act as a barrier for cold और हॉट विंड्स, ठीक है। हाई माउंटेन्स मतलब देखो यहाँ पे एक माउंटेन है, ओके, इधर से बड़ी ठंडी हवा जा रही है। तो ठंडी हवा क्या होती है कि ठंडी हवा यहाँ से जाते जाते बहुत ऊपर उठना पड़ेगा इसको, और ऊपर उठकर या तो ये जम जाएगी तो फिर या तो इधर बारिश गिरेगी या फिर ये अपना डायरेक्शन चेंज करके कहीं और चली जाएगी। ठीक है, तो अगर माउंटेन को क्रॉस नहीं करती है इन that case क्या होगा, इस तरफ ही बारिश होने लगेगी, क्योंकि ये ऊपर उठेगी और यहाँ क्लाउड फॉर्म होगा। यहाँ पर क्या होगा, क्लाउड फॉर्म होगा और आप माउंटेन के पास बारिश देखोगे। माउंटेन बहुत ज़्यादा हरा भरा होता है, लेकिन माउंटेन का ही अपोजिट साइड हमेशा डिजर्ट जैसा होता है, बहुत कम बारिश होती है, क्योंकि बहुत कम क्लाउड्स ऐसे होते हैं जो इस पार आकर बारिश करते हैं। तो माउंटेन्स भी इम्पैक्ट पड़ता है, तो रिलीफ फीचर्स पता चल गया। They may also cause precipitation. Precipitation का मतलब है हवा से बारिश की बूंदों का बनना। If they are high enough and lie in the path of rain bearing winds, मतलब एक ऐसी हवा जिसमें बहुत ज़्यादा नमी है, जिसमें बहुत ज़्यादा पानी की मात्रा है, अगर वो किसी पहाड़ के पास से गुजरती है और बहुत ऊपर तक जाती है, मतलब माउंटेन बहुत ऊंचा है, तो इन that case क्या होगा, ये बहुत जल्दी क्लाउड में फॉर्म हो जाएगा और बरसात कर देगा, राइट। तो ये हम अच्छी तरह समझ गए। Factors affecting India's climate, India की climate को कौन-कौन सी चीज़ें बदलती हैं वो देख लेते हैं। सबसे पहले तो लैटिट्यूड देख लेते हैं। The Tropic of Cancer passes through the middle of the country. याद रखिएगा कि ये हम एक सेकेंड, ये मान लो कि India का मैप है, ओके, ये India का मैप है। तो India के मैप के बीचों बीच से क्या जाता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और यहाँ से क्या जाता है, इक्वेटर, ठीक है। तो ये जो लैटिट्यूडनल लाइन है इसकी वजह से हमें क्या मिलता है, ज़्यादातर गर्मी तो किस इलाके में होगी, अभी अभी बताया था ना कि इक्वेटर के पास ज़्यादा गर्मी होगी, तो हम इक्वेटर से थोड़ा सा ऊपर है, तो ये एक फैक्ट असर करता है कि हमारा बहुत सारा इलाका जो है वो ठंडा है, ज़्यादा गर्म नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, okay. All the remaining area north of the tropics lies in the subtropic. Therefore, India's climate has characteristics of tropics as well as subtropical. तो India में दो तीन तरह के क्लाइमेट्स देखने को मिल जाते हैं, सब ट्रॉपिकल भी और ट्रॉपिकल भी, ओके। अब एल्टीट्यूड यानी कि हाइट देख लो। India has many mount, India has mountains, Bharat में पहाड़ है ना, है ना, बताओ। To the north which have an average height of about four six thousand metres. मतलब लगभग हर पहाड़ पाँच हज़ार छः हज़ार मीटर्स की ऊंचाई कवर करता है। अगर India has also vast coastal area, coastal area का मतलब है कि समुद्री इलाका भी है हमारे पास, where the maximum elevation is about thirty metre. तो मैक्सिमम एलिवेशन कहाँ कितना है वहाँ? तीस metre. The Himalayas prevent the cold winds from Central Asia from entering the subcontinent. तो हिमालय क्या है कि एशिया से आने वाली बहुत सी हवाओं को रोकता है। It is because of these mountains that this continents experience comparatively mild winter, winter as compare to Central Asia. मतलब एशिया का जो सेंट्रल पार्ट है उससे हमें बहुत कम ठंड देखने को मिलती है हमारे देश में, क्योंकि जो हिमालयन है, हिमालय है, वो एशिया के अपोजिट साइड से आने वाली ठंडी हवाओं को रिवर्स करके वापस भेज देता है, वो India में बहुत कम घुस पाती हैं। ठीक है, देखो कुछ एटमॉस्फेरिक कंडीशंस हैं जिसकी वजह से वेदर चेंज होता रहता है। सबसे पहले वेदर एंड सरफेस विंड्स, दूसरा अपर एयर सर्कुलेशन, और तीसरा western cyclonic disturbance and tropical cyclones. Okay, India lies in the region of north easterly winds. कौन सी इलाके में India, अ, लाइज करता है? North easterly winds. These winds originate from sub tropical high pressure belt. ठीक है, these winds, ये हवाएँ कहाँ से ओरिजिनेट होती हैं? Sub tropical high pressure belt. तो अब हम मैप देखेंगे। ठीक है, चलो मैप से पहले ये थोड़ा सा है, थोड़ा सा कवर कर ही लेते हैं, फिर देखते हैं। दे ब्लो साउथवर्ड्स, साउथवर्ड बहती हैं, मतलब ईस्ट नॉर्थ से साउथ की ओर बहती हैं। Get deflected to the right due to Coriolis force. Coriolis force के बारे में हम पढ़ेंगे, कोरियोलिस फोर्स क्या है। And move toward the equatorial low pressure areas. Generally these winds carry little moisture as they originate and blow over land, therefore they bring little और नो रेन। इसकी वजह से ये बहुत कम या फिर थोड़ा सा बारिश लेकर आती हैं। Hence India should have been an arid land. तो India का बहुत ज़्यादा सारा इलाका जो है वो एरिड है, यानी कि शुष्क है, बहुत ज़्यादा बारिश नहीं होती है। But it is not so, let us see why. अब कोरियोलिस फोर्स क्या है वो देख लेते हैं। An apparent force caused by earth rotation. तो जब अर्थ घूमती है ना, अर्थ गोल गोल घूमती है, अपने एक्सिस पे भी तो घूमती है वो, अपने एक्सिस पे भी घूमती है। तो जब एक्सिस पे घूमती है तो क्या होता है, कोरियोलिस इफेक्ट पड़ता है। जब कोई चीज़ घूमती है तो उसके आसपास जब कुछ टकराता है तो वो क्या होता है, गायब हो जाता है, कम हो जाता है, right. The Coriolis force is responsible for deflecting winds toward the rights in the northern hemisphere. ठीक है, तो वो क्या करती है कि किसी भी हवा को इस तरह से घुमा देती है। ठीक है, और ये पृथ्वी इस तरह से घुमा देती है, इसकी वजह से क्या होता है कि कोरियोलिस इफेक्ट, पृथ्वी की घूमने की वजह से हवाओं पर भी असर पड़ता है। ठीक है, और इसे फेरेल्स लॉ भी कहा जाता है, याद रखिएगा, कोरियोलिस लॉ को फेरेल्स लॉ भी कहा जाता है। The pressure and wind conditions over India are unique. During winter, सर्दियों के समय, there is a high pressure area. High pressure area है कौन सा, north of the Himalayas. Cold dry winds blow from this region to the low pressure areas over the ocean to the south. ठीक है, याद रखिएगा कि cold dry winds, dry winds मतलब इसमें पानी के ड्रॉपलेट्स नहीं होते हैं, ये ठंडी होती है हवा बट ड्रॉपलेट्स नहीं कैरी करती है। ये क्या किधर से किधर बहती है, low pressure areas over the ocean to the south. South की ओर बहती है, हिमालय किधर है, नॉर्थ में, और बहती है ये साउथ में। ठीक है, जिससे ठंडी हवाओं से सर्दी बढ़ने लगती है। In summer a low pressure area develop over interior Asia as well as over north east western India. This cause a complete reversal of the direction of winds during summer. अब क्या होता है कि समर के दिनों में जिस हवा को हिमालय से टकराकर उसको पार निकल जाना चाहिए वो निकलती नहीं है, तो क्या होता है, गर्मी भी बढ़ती है। Air moves from the high pressure area over the southern India Indian Ocean in a south easterly direction, crosses the equator and turns right towards the low pressure areas over the Indian subcontinent. These are known as the south western monsoon winds. इसीलिए इन्हें साउथ वेस्ट monsoon विंड्स कहा जाता है। These winds blow over the warm oceans. तो ये गर्म समुद्र से बहकर आती हैं। गैदर मॉइस्चर, समुद्र से आती हैं इसीलिए इनमें नमी होती है, मॉइस्चर होता है, पानी के ड्रॉपलेट्स होते हैं, जो कि क्या करती हैं, ज़्यादातर क्या फैलाती हैं, रेनफॉल, बरसात यही कराती हैं। ठीक है, जब समुद्र से कोई गर्म हवा आएगी तो इसका मतलब है कि समुद्र गर्म था, और जब पानी गर्म होता है तो पानी भाप बनकर ऊपर जाता है, तो हवा के साथ उसके भी ड्रॉपलेट्स मिक्स होते हैं, और वो ड्रॉपलेट्स जब अर्थ की ओर आते हैं, जब ठंडे होते हैं तो वो क्या होंगे, ऑफ कोर्स बारिश में क्रिएट करेंगे, बारिश देंगे आपको। The upper area circulation in this region is dominated by westerly flows. An important component of this flow is jet stream. तो अब जेट स्ट्रीम क्या है वो भी हम देखेंगे। The jet, jet streams are located approximately over 27 से 30 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड, याद रखिएगा 27 से 30 degree north latitude, therefore they are known as sub tropical westerly jet streams over India. तो ये ऊपर की ओर जाने वाली हवाएँ हैं। The jet stream blows the south of the, अच्छा जेट स्ट्रीम एक बार क्या है पहले फिर से देख लेते हैं। Jet stream, these are a narrow belt of high altitude. High altitude की नैरो बेल्ट है, पतली सी बेल्ट है, ठीक है। और ये कितनी ऊंचाई पे होती है, 12,000 मीटर पे। Westerly winds in the troposphere, troposphere में their speed varies from about 110 kilometre per hour से 184 किलोमीटर पर आवर तक होती है विंटर में। A number of separate jet streams have been identified, बहुत सारे नंबर अलग अलग आइडेंटिफाइड किए गए हैं jet streams. The most content constants are the mid latitude and sub tropical jet stream. तो सबसे कांस्टेंट कौन से होते हैं, mid latitude and sub tropical jet streams. Okay, Himalayas देखिए क्या इंपैक्ट डालता है, ठीक है। Himalayas all through, all through the year except in summer, मतलब हर मौसम में लेकिन गर्मियों के दिनों में नहीं। The western cyclonic disturbance, western cyclonic disturbance experience in the north and north western part of the country. तो नॉर्थ पार्ट कौन कौन से होंगे, ऊपर की ओर के पार्ट्स, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर, श्रीनगर, लद्दाख, लेह, ये सारे इलाके, Himachal Pradesh, brought in by this westerly flows. In summer, गर्मियों के दिनों में, the sub tropical westerly jet stream move north of the Himalayas, ठीक है, हिमालय की ओर जाती हैं ये हवाएँ। With the apparent movement of the sun, sun की मूवमेंट की वजह से, an easterly jet stream called sub tropical easterly jets. तो जो ईस्ट, ईस्ट की ओर बहती हैं उन्हें सब ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट्स कह जाते हैं। और peninsular ideas India approximately over 14 degree north during the summer month. Okay, अब हम पढ़ते हैं the Indian monsoon. The climate of India is strongly influenced by monsoon winds. तो सबसे ज़्यादा India के climate पे कौन प्रभाव पड़ता है? Monsoon winds. The sailors, sailors का मतलब होता है जहाज, नाविक जो होते हैं, जो पानी का जहाज चलाते हैं, उनको सेलर्स कहा जाता है। Who came to India in historic times were one of the first to have noticed the phenomena of the monsoon. ठीक है, जो समुद्री तरफ से आए थे भारत में, उनको सबसे पहले ये पता चला, Monsoon के इफेक्ट्स ज़्यादा पता चले। Okay, they benefited from the reversal of the wind system as they came by sailing ships at the mercy of winds. मतलब पहले जो बोट्स होती थी वो बोट्स पे बड़े-बड़े इस तरह के बैनर लगाए जाते थे। आपने देखा होगा इस तरह का बैनर लगाया जाता था, ठीक है, इस तरह के। तो ये क्या करते थे, जिस तरफ हमें जाना होता था इसको हम टर्न करके हवा की अपोजिट डायरेक्शन में ले जाते थे, तो हवा उसे ढकेल ढकेल कर लेकर जाती थी। देखो कुछ इस तरीके का होता था, वेट अ सेकेंड, ये देखो कुछ इस तरह का शिप होता था जिसमें हवाएँ क्या करती थी कि अपोजिट साइड से पुश करके हमें अपनी दिशा में लेकर जाती थी। तो इसका फ़ायदा उठाते थे सेलर्स, वो बिना किसी ज़्यादा फ्यूल के भी आराम से आ पाते थे India में। क्यों? क्योंकि Monsoon में हवाएँ भारत, अ, मतलब सी सरफेस से हमारे देश की ओर बहती हैं। They benefited from the reversal, reversal मतलब वापस आती हैं। Okay, the Arabs who had also come to India as traders, Arabians, ठीक है, जो India में व्यापार करने आते थे वो इस सीजनल वेदर को क्या कह गए? Monsoon. अरेबिक वर्ड है मौसम, मौसिम जिसे लिखा जाता है, मौसिम वर्ड है अरेबियन, और उससे ही हमें बना है Monsoon. ओके, तो यहाँ थोड़ा सा हम देखने की कोशिश करते हैं कि ये देखो, हम्म, अच्छा India है कहाँ, पहले तो आप ये देखो, को दिखाई दे रहा है क्या?
तो ये पूरा वर्ल्ड मैप है, ठीक है, ये पूरा वर्ल्ड मैप है और India ये रहा, सेकंड, ये रहा हमारा India, एम आई राइट। तो India जो है, ये वाली जो लाइन जा रही है ना, ये वाली, ये क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। और इक्वेटर कहाँ है वो देख लीजिए, इक्वेटर ये है, अभी मैंने बताया था ना कि जस्ट India के थोड़ा सा नीचे है इक्वेटर, जबकि हमारा जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है वो कहाँ से होके गुजरता है, यूपी से होते हुए गुजरता है, ठीक है, गुजरात से होते हुए, ठीक है। तो हमारा बहुत सारा इलाका जो है अरेबियन सी और Bay of Bengal means coastal है, कोस्टल मतलब समुद्री किनारा है हमारे पास। इसकी वजह से भी क्या होता है कि समुद्री विंड्स हमारे वेदर को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं, हमारे climate को बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करती हैं। तो ये देखो यहाँ से एक वेदर, अ, मतलब हवा ब्लो करती हुई इस तरह से जा रही है, दिखाई दे रहा है। तो ये जो हवा बहकर जाएगी ये किस इलाके को कवर करेगी, हिमाचल प्रदेश, श्रीनगर, राइट। तो I hope कि ये थोड़ा सा आपको समझ में आया होगा, India की लोकेशन की वजह से जो भी है वो चीज़ें समझ में आती हैं, ठीक है। अब सब ट्रॉपिकल वेस्टर्न जेट्स देखो, ये देखो ये क्या हो रहा है, ये वैसे तो वेदर ऊपर की ओर नॉर्थ की ओर भागने लगती है, ठीक है। जेट स्ट्रीम क्या होती हैं, अर्थ की मूवमेंट की वजह से हमारा नॉर्थ पोल क्या है, नॉर्थ पोल ज़्यादा ठंडा है तो उस तरफ को भागती हैं। I hope कि आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगले पार्ट में, तब तक के लिए keep studying, keep growing. Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। तब तक के लिए have a great day. Thanks for watching the video till end.